फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश एकल कार्यपालिका का उदाहरण है? कौन से देश में एकल कार्यपालिका है? राइट आंसर रहेगा अमेरिका। अमेरिका में एकल कार्यपालिका है। ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में नाममात्र कार्यपालिका है। भारत में राष्ट्रपति नाममात्र कार्यपालिका है। Option A right answer. Next question, भारतीय राष्ट्रपति को पद धारण करने से पहले कौन शपथ दिलवाता है? भारत में राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलवाता है? राइट आंसर रहेगा सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंत्रिपरिषद का निम्नलिखित कार्य है। मंत्रिपरिषद का क्या कार्य होता है? संशोधन करना। ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति मंत्रियों की नियुक्ति किसकी सलाह पर करता है? प्रधानमंत्री की सलाह पर। राष्ट्रपति मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का संघात्मक स्वरूप किस देश से लिया गया है? भारतीय संविधान का संघात्मक स्वरूप कनाडा से लिया गया है। Option C right answer. Next question, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? राइट आंसर थर्टी फोर, चौंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली बार केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन कब किया गया? 1926 ईस्वी में भारत में पहली बार केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में बजट की शुरुआत किस वायसराय के कार्यकाल में हुई थी? लॉर्ड कैनिंग। भारत में बजट की शुरुआत लॉर्ड कैनिंग के कार्यकाल में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चयनित व्यक्ति को नियुक्ति पत्र देने का अधिकार निम्नलिखित में से किसके पास है? राइट आंसर सरकार के पास। चयनित व्यक्ति को नियुक्ति पत्र सरकार के द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर युद्ध किस युद्ध को कहा जाता है? कंप्यूटर युद्ध प्रथम खाड़ी युद्ध को कहा जाता है। प्रथम खाड़ी युद्ध को कंप्यूटर युद्ध कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइन इलेवन की आतंकवादी घटना का संबंध किस देश से है? Right answer America. Option C right answer रहेगा अमेरिका। नाइन इलेवन की आतंकवादी घटना का संबंध अमेरिका देश से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद पर आतंकवादी हमला हुआ। भारतीय संसद पर आतंकवादी हमला कब हुआ था? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी दिसंबर 2001 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिपको आंदोलन के नेता थे। Right answer Sunderlal Bahuguna. Sunderlal Bahuguna Chipko आंदोलन के नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में नई आर्थिक नीति शुरू हुई। भारत में नई आर्थिक नीति सन उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभाजन से पहले भारत को जाना जाता था। विभाजन से पहले भारत को ब्रिटिश इंडिया के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन उन्नीस सौ सत्तावन के चुनावों के पश्चात निम्नलिखित राज्य में पहली गैर कांग्रेसी सरकार का गठन हुआ। केरल में। उन्नीस सौ सत्तावन के चुनावों के बाद केरल राज्य में पहली गैर कांग्रेसी सरकार का गठन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन हुआ। पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन कहाँ हुआ? बेलग्रेड में। ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गरीबी हटाओ का नारा निम्नलिखित राजनीतिक दल ने दिया था। गरीबी हटाओ का नारा कांग्रेस के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में महिला दिवस मनाया जाता है। भारत में महिला दिवस कब मनाया जाता है? आठ मार्च को। भारत में आठ मार्च को महिला दिवस मनाया जाता।